Hey guys welcome back so आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ हाल ही में रिलीज़ हुई समवरलैंड मूवी जो कि आधारित है सपनों की दुनिया पर। ये कहानी बहुत ही ब्यूटीफुल है तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। मूवी की शुरुआत में हम नेमो को देखते हैं, जो अपने पिता पीटर के साथ एक लाइट हाउस में रहती है। नीमो की माँ अब इस दुनिया में नहीं है, पर पीटर नीमो को उसकी माँ की कमी महसूस ही नहीं होने देते। पीटर ने नीमो को लाइट हाउस को कैसे मेंटेन करना है, ये सब सिखा दिया है। पीटर के बाद नीमो भी उसी लाइट हाउस में काम करना चाहती थी। पीटर नीमो को हमेशा बेड टाइम स्टोरीज सुनाता था एंड वो स्टोरीज एडवेंचर से भरपूर होती थी। वो अपनी स्टोरीज में हमेशा उसके पार्टनर फ्लिप का ज़िक्र करता था। तो एक रात पीटर अपनी स्टोरी में बताता है कि एक बार उसके पार्टनर फ्लिप ने उसे कुछ जादुई मोतियों के बारे में बताया। ये मोती बेहद खास थे, क्योंकि जिसे भी वो मोती मिलते, वो उन मोतियों से कोई भी चीज़ मांग सकता था और वो मोती उस इंसान की कोई भी ख्वाहिश पूरी कर सकते थे। पर फ्लिप ने बताया था कि वो मोती समंदर के सबसे ज़्यादा खतरनाक इलाके में पाए जाते। वो समंदर था बुरे ख्वाबों का समंदर। जी हाँ दोस्तों, पीटर कहता है कि वो मोती सपनों के समंदर की गहराइयों में मौजूद थे। पीटर को फ्लिप का ये आइडिया बहुत ही जोखिम भरा लगा, इसलिए उसने फ्लिप को मोतियों का खजाना लूटने से मना कर दिया। पर तभी फ्लिप ने दो बार नॉक किया। पीटर और फ्लिप का एक उसूल था कि जो भी डबल नॉक करेगा तब उसके दूसरे पार्टनर को उसकी बात माननी ही पड़ेगी। सो पीटर के पास कोई चॉइस नहीं थी, इसलिए वो फ्लिप के साथ मोतियों की तलाश में निकल पड़ा। उस रात समंदर में बहुत बड़ा तूफ़ान आया और पीटर समंदर की सतह तक जा पहुँचा। वहाँ पर उसे एक छेद दिखाई दिया। देन पीटर उस छेद से अंदर चला गया और वो देखता है कि वो इलाका पूरा बंजर था और वहाँ पर प्राचीन समुद्री जीवों की हड्डियाँ थी। लेकिन पीटर उस जादुई मोतियों तक पहुँचने से पहले ही वहाँ पर अंधकार के राक्षस ने पीटर पर हमला कर दिया। नीमो कहानी में पूरी खो चुकी थी, लेकिन तभी पीटर को रेडियो पर खबर मिलती है कि तूफ़ान में कोई जहाज़ फंस गया है और पीटर को उन लोगों की मदद करने जाना पड़ेगा। अब पीटर के जाने के बाद नीमो लाइट हाउस में अकेली ही थी और तभी उसे एक सपना आता है कि पूरा लाइट हाउस बर्फ़ में ढक चुका है और अचानक से बहुत बड़े तूफ़ान ने पूरे लाइट हाउस को समंदर में डुबा दिया। नीमो भी समंदर की गहराइयों में जा पहुँची और वहाँ पर उसने देखा कि उसके पिता की शिप डूब चुकी थी, लेकिन उसके पिता ज़िंदा थे और वो नीमो की तरफ़ आ रहे थे, पर तभी अंधकार के राक्षस ने उन्हें निगल लिया और इस डरावने सपने की वजह से नीमो नींद से उठ जाती है। दूसरे दिन पीटर की कोलीग कार्ला नीमो को बताती है कि रात के तूफ़ान में पीटर की मौत हो चुकी है। पीटर के जाने के बाद नीमो बिल्कुल अकेली हो चुकी थी और वो बहुत दुखी थी। पीटर के बाद नीमो की ज़िम्मेदारी उसके अंकल फिलिप की थी। फिलिप शहर में रहते थे और नीमो उनसे पहले कभी मिली ही नहीं थी। अब फिलिप नीमो को अपने साथ शहर ले जाता है। शहर जाने के बाद फिलिप नीमो को पूरा घर दिखाता है और कुछ डोर नॉब्स भी दिखाता है। फिलिप को डोर नॉब्स में बहुत इंटरेस्ट था। इनफैक्ट वो इन्हीं का बिज़नेस भी चलाता था। अब नीमो अपने रूम में चली जाती है और उसके सामान को चेक करने लगती है। इधर फिलिप्स नेट पर सर्च करने लगता है कि बच्चों को कैसे संभाला जाए। It means Philip को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि वो नीमो के साथ कैसे रहेगा। नीमो सोने के बाद सपनों की दुनिया में चली जाती है, और उसके खिलौने पिगी में जान आ जाती है। इतना ही नहीं, उसका बेड भी अब ज़िंदा हो चुका था और वो नीमो को लेकर उसी लाइट हाउस में वापस चला जाता है, जहाँ नीमो पहले रहा करती थी। नीमो वहाँ पर अपने फादर को ढूँढने लगती है, पर पीटर वहाँ नहीं थे। वहाँ पर था फ्लिप, जो कि पीटर का पार्टनर हुआ करता था। ये वही बंदा था जिसके बारे में पीटर अपनी कहानियों में नीमो को बताते थे। दरअसल फ्लिप वहाँ पर एक नक्शा लेने आया था, जो था जादुई मोतियों का नक्शा। वो नीमो से पूछता है कि क्या उसके पिता ने कभी उसे वो नक्शा दिखाया था, लेकिन नीमो को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। फ्लिप कहता है कि अगर हमने मोतियों के खजाने को ढूंढ लिया तो शयन लोक में यानी सपनों की दुनिया में हमारी हर इच्छा पूरी हो सकती है। वो नीमो से कहता है कि तुम हर रोज सपनों में अपने डैड से मिल पाओगी और तभी नीमो का सपना टूट जाता है एंड उसके सामने उसके अंकल फिलिप थे। फिलिप नीमो को बताते हैं कि उसे अब स्कूल जाना पड़ेगा, लेकिन नीमो बिल्कुल भी स्कूल नहीं जाना चाहती थी क्योंकि उसके पिता ने उसे बताया था कि स्कूल एक जेल जैसी होती है। वहीं पर फिलिप की मुलाकात आर्या से होती है, जो कि नीमो की टीचर थी। फिलिप आर्या को बताता है कि नीमो के पिता इस दुनिया में नहीं है और वो एक मुश्किल दौर से गुजर रही है और फिलिप को खुद नहीं पता कि बच्चों के साथ कैसे रहा जाए। इस पर आर्या कहती है कि तुम जल्दी सीख जाओगे। अब स्कूल के बाद फिलिप नीमो को लॉक खोलना सिखाता है, बट नीमो इन सब चीज़ों में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेती और सोने के लिए अपने कमरे में चली जाती है। सोने के बाद वो सपनों की दुनिया में पहुँच जाती है। तो वहाँ पर पिगी लाइट हाउस से लाए हुए सामान से एक ड्राइंग बाहर निकालता है और इसी ड्राइंग के पीछे जादुई मोतियों का नक्शा छिपा हुआ था। नींद से उठने के बाद नीमो को भी वो मैप मिल जाता है। उसमें पीटर ने खजाना लूटने के सफर में लगने वाली आवश्यक चीजें भी बताई थी, इसलिए नीमो खाना, फ्लैश लाइट, स्ट्रिंग्स ये सब कलेक्ट करके उसकी स्कूल की बेसमेंट में चली जाती है और वहाँ पर अपने फादर की पिक लगा के सो जाती है। अब वो फिर से सपनों की दुनिया के लाइट हाउस में पहुँच चुकी थी। फ्लिप वहाँ पर अभी भी मोतियों का नक्शा ही ढूंढ रहा था। अब नीमो फ्लिप को नक्शा दिखाती है तो फ्लिप उस नक्शे को नीमो से छीन लेता है और अकेले ही खजाना ढूँढने निकल पड़ता है। पर नीमो कहती है कि उसे भी वो खजाना चाहिए ताकि वो उन मोतियों के जरिए अपने पापा से मिल सके। पर फ्लिप कहता है कि ये आसान काम नहीं है क्योंकि सपनों के समंदर तक पहुँचने के लिए कई सारे लोगों के सपनों से हमें गुजरना पड़ता है और अगर किसी और के सपने में तुम्हारी मौत हो गई तो तुम कभी भी नहीं जागोगी। पर नीमो ये जोखिम उठाने के लिए तैयार थी। वो डबल नॉक करके फ्लिप को मना लेती है। फ्लिप अब नीमो को नक्शा खोल के दिखाता है और कहता है ये सभी लोगों के ख्वाबों का नक्शा है और इसे फ्लिप और पीटर ने ख्वाबों की पुलिस ब्यूरो से चुराया था। तब से ही वो पुलिस फ्लिप को ढूंढ रही थी। तो जैसे हमारी असली दुनिया में पुलिस होती है, वैसे ही सपनों की दुनिया की भी पुलिस फौज होती है। पर एक जगह है जहाँ पर ये पुलिस कुछ भी नहीं कर सकती और वो जगह थी बुरे ख्वाबों का समंदर। यहीं पर वो मोतियों का खजाना भी है। पर यहाँ तक पहुँचने के लिए इन दोनों को ख्वाबों की पुलिस को चकमा देना होगा। फ्लिप नीमो को बताता है कि ब्यूरो पुलिस इंसानों को ख्वाबों से जोड़ने के लिए सीक्रेट दरवाजा बनाती है। अब फ्लिप उस दरवाजे को ढूंढ लेता है, जिससे अंदर जाने के बाद वो किसी और के ख्वाब में चले जाते हैं।
जहाँ पर कोई पार्टी चल रही थी। वो सपना एक लड़की का था। वो लड़की फ्लिप को अच्छी लगती है, इसलिए वो उसके साथ डांस करने लगता है। और तभी वहाँ पर ख्वाबों की पुलिस से एजेंट ग्रीन आ जाती है और वो फ्लिप से खजाने का नक्शा मांगने लगती है। लेकिन ग्रीन वो नक्शा हासिल करने से पहले ही वहाँ पर बुरे ख्वाबों का साया आ जाता है और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर फ्लिप और नीमो वहाँ से भाग जाते हैं। फ्लिप समझ नहीं पाता कि बुरे ख्वाब वहाँ तक आए कैसे। तो नीमो बताती है कि ये साए उसने पहले भी सपने में देखे थे। फ्लिप कहता है कि तुम दुखी हो, इसलिए बुरे ख्वाब तुम्हारा पीछा कर रहे हैं और जब तक ये साए तुम्हें दबोच नहीं लेंगे तब तक ये चुप नहीं बैठेंगे। और तभी नीमो सपनों की दुनिया से गायब हो जाती है, क्योंकि रियल लाइफ में वो नींद से उठ चुकी थी। स्कूल के बाद फिलिप नीमो को उसका गिफ्ट दिखाता है, जो कि थी एक बोट। पर नीमो को किसी भी चीज़ में दिलचस्पी नहीं थी। वो बोट को वापस भेजने के लिए बोल देती है, जिससे फिलिप को बहुत बुरा लगता है। इसलिए डिनर के दौरान वो नीमो को समझाने की कोशिश करता है कि उसने अपने पिता के दुख से उभर के ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए। पर नीमो मूव ऑन करने के लिए तैयार नहीं थी। फिलिप नीमो से कनेक्ट करना चाह रहा था, इसलिए वो नीमो को बेड टाइम स्टोरी सुनाने लगता है। लेकिन वो कहानी इतनी बोरिंग थी कि नीमो को तुरंत ही नींद आ जाती है और वो सपनों की दुनिया में पहुँच जाती है और फ्लिप से मिलती है। नीमो फ्लिप से पूछती है कि उसका असली दुनिया में क्या नाम है और वो क्या करता है, पर फ्लिप कहता है कि उसे कुछ भी याद नहीं है क्योंकि वो कभी अपने सपने से बाहर आया ही नहीं था। तभी फ्लिप को एक कचरे की ट्रक दिखाई देती है। वो कहता है कि अगला दरवाज़ा इसी ट्रक में मिलेगा, इसलिए ये दोनों उसमें बैठकर आगे बढ़ते हैं। पर तभी वहाँ पर एजेंट ग्रीन आ जाती है और फ्लिप को रोकने की कोशिश करती है, पर फ्लिप उसकी गाड़ी को क्रैश कर देता है। फ्लिप को लगता है कि ग्रीन मर चुकी होंगी, लेकिन वो फिर से वापस आ जाती है। अब नीमो और फ्लिप जैसे तैसे उस ट्रक में घुस जाते हैं। वो ट्रक एक छोटा बच्चा चला रहा था, यानी ये सपना उस छोटे बच्चे का था, जिसमें अब नीमो और फ्लिप शामिल हो गए थे। फ्लिप उस बच्चे को गाड़ी और तेज भगाने के लिए बोलता है और वो बच्चा भी वैसे ही करता है, पर उससे वो गाड़ी कंट्रोल नहीं होती और वो लोग एक डैम में गिर जाते हैं। पर फ्लिप उस ट्रक में एक दरवाज़ा ढूंढ लेता है और उस दरवाजे से होके ये लोग एक वॉश बेसिन से बाहर आ जाते हैं। लेकिन तब तक एजेंट ग्रीन भी वहाँ पहुँच जाती है और वो उसके स्पेशल गन से फ्लिप और नीमो को स्टैचू कर देती है। दरअसल एजेंट ग्रीन पिछले तीस सालों से फ्लिप को पकड़ने की कोशिश कर रही थी ताकि वो उस नक्शे को हासिल कर सके। एंड फाइनली फ्लिप उसके हाथ लग चुका था, इसलिए वो एक नया दरवाज़ा खोलकर नीमो और फ्लिप को सपनों की दुनिया के जेल में डाल देती है। यहाँ पर फ्लिप नीमो को बताता है कि नीमो के पिता पीटर के साथ वो खजाना ढूँढने में लगा हुआ था, पर फिर पीटर ने शादी कर ली और सपनों की दुनिया में आना हमेशा के लिए बंद कर दिया। फ्लिप का मानना था कि जैसे ही वो उन जादुई मोतियों को हासिल करेगा उसे उसकी पहचान भी मिल जाएगी, यानी उसे याद आ जाएगा कि वो रियल दुनिया में कौन है। तभी एजेंट ग्रीन नीमो को जेल से आज़ाद कर देती है और उसे बताती है कि उसने मोतियों के खजाने को खोजना छोड़कर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए। पर नीमो उसे बताती है कि उसे सपनों की दुनिया में ही रहना है और वो भी उसके पिता के साथ। पर एजेंट ग्रीन कहती है कि तुम्हें हिम्मत करके आगे बढ़ना होगा। इसी के साथ नीमो का सपना टूट जाता है और वो नींद से जाग जाती है। वो जब हॉल में आती है तब देखती है कि उसके अंकल भी सोए नहीं थे। फिलिप अब उसे कुछ टेप्स दिखाने लगते जो कि उसके और पीटर के बचपन के थे।
फिलिप बताता है कि वो पीटर के साथ सपनों की दुनिया में हर रोज जाता था और वो लोग खजाना ढूंढते रहते थे और सपनों की दुनिया में फिलिप का नाम फ्लिप था। लेकिन कुछ सालों बाद पीटर ने शादी कर ली और वो हमेशा के लिए लाइट हाउस चला गया। फिलिप ने पीटर को रोकने की बहुत कोशिश की, पर पीटर अब आगे का सफ़र अकेले ही तय करने वाला था। इससे फिलिप का दिल टूट गया और उसने हमेशा के लिए सपने देखना बंद कर दिया। नीमो अब समझ चुकी थी कि सपनों में वो जिस फ्लिप से मिलती है, वो और कोई नहीं, बल्कि उसके अंकल फिलिप ही थे। अगले दिन नीमो स्कूल के बेसमेंट में जाकर सो जाती है और नेक्स्ट मोमेंट में वो सपनों की दुनिया में वापस पहुँच जाती है। वहाँ एक के बाद एक सभी दरवाजे पार करके वो फ्लिप के पास पहुँच जाती है, जो इस वक्त कैद में था। वह फ्लिप को वहाँ से आज़ाद करके अपने साथ बाहर ले जा रही थी, लेकिन रास्ते में उन्हें एजेंट ग्रीन मिल जाती है। फ्लिप ग्रीन को उलझाए रखता है और नीमो तब तक ग्रीन की गन चुराकर उसे स्टैचू बना देती है। अब नीमो और फ्लिप जेल की एलिवेटर का यूज़ करके नए दरवाजे तक पहुँच जाते हैं। वो पूरा इलाका बर्फ़ से ढका हुआ था। वहाँ से आगे बढ़ने के लिए एक ही रास्ता था। इन लोगों को उस माउंटेन से छलांग लगानी पड़ेगी। नीमो देखती है कि वहाँ पर ढेर सारे बर्ड्स थे, सो she decides कि वो लोग उन्हीं पक्षियों के ज़रिए आखिरी दरवाजे तक पहुँच जाएँगे। पर तब तक एजेंट ग्रीन भी वहाँ पर आ जाती है और उससे बचने के लिए ये लोग एक पक्षी पर छलांग लगा देते हैं और वो पक्षी उन्हें आखिरी दरवाजे तक पहुँचा देता है। ये लोग अब उस आखिरी दरवाजे के अंदर चले जाते हैं और एक समंदर के पास पहुँच जाते हैं। वहाँ जाने के बाद नीमो फ्लिप को बताती है कि असली दुनिया में वो उसका अंकल फिलिप है, जो डोर नॉब्स का बिज़नेस करता है। वो कहती है कि जब मेरे पापा फिलिप से दूर हो गए, तब फिलिप ने सपने देखना बंद कर दिया और तुम हमेशा के लिए सपनों की दुनिया में ही फंस गए, पर जादुई मोती मिलने के बाद तुम जाग जाओगे और फिलिप से हमेशा के लिए एक हो जाओगे। लेकिन फिलिप अपनी असलियत से रूबरू नहीं होना चाहता था। वो कहता है कि यही मेरी दुनिया है, मुझे इससे बाहर नहीं आना, मुझे अब उन जादुई मोतियों की कोई ज़रूरत भी नहीं। इसलिए अब नीमो अकेले ही खजाना ढूँढने जाने वाली थी, पर तभी नीमो की नींद टूट जाती है और वो असली दुनिया में वापस आ जाती है। दरअसल नीमो को उसकी टीचर आर्या ने बेसमेंट में पकड़ लिया था। वो फिलिप के पास नीमो की शिकायत कर देती है। घर जाने के बाद फिलिप और नीमो की लड़ाई हो जाती है और गुस्से में नीमो रात के समय वहाँ से भाग जाती है। फिलिप ने नीमो के लिए जो बोट लाई थी वो उसी में वापस लाइट हाउस जा रही थी। इधर फिलिप को भी पता चल चुका था कि नीमो घर से भाग गई है, इसलिए वो कार्ला को कॉल करके बता देता है कि नीमो शायद लाइट हाउस की तरफ आ रही है। इधर नीमो नाव चला रही थी, पर समंदर में तेज तूफान आ जाता है और नीमो का टॉय पिगी समंदर में गिर जाता है। नीमो उसे बचाने की कोशिश करती है, पर तभी उसे चोट लग जाती है और वो बेहोश हो जाती है। बेहोश होने के बाद नीमो फिर से सपनों की दुनिया में पहुँच जाती है। वहाँ पर उसे समंदर के तले में एक छेद दिखता है, जिससे अंदर जाने के बाद वो एक बंजर जगह पहुँच जाती है। दूसरी तरफ फ्लिप अपने ही मजे में था, तभी उसे एक पुलिस आके बताता है कि फ्लिप नाम का गुंडा एक छोटी बच्ची को बुरे ख्वाबों के समंदर में ले गया और उसे वहीं पर मरने के लिए छोड़ दिया। ये बात सुनकर फ्लिप डर जाता है, क्योंकि बुरे ख्वाबों का समंदर बहुत ही खतरनाक जगह थी। वहीं दूसरी तरफ नीमो को एक जहाज के अंदर जादुई मोतियों का खजाना मिल चुका था, पर नीमो उस खजाने तक पहुंच ही नहीं पा रही थी, इसलिए वो पिगी को एक स्ट्रिंग से बांधकर मोती लाने छोड़ देती है।
पिगी एक मोती निगल कर नीमो को देता है, पर तब तक बुरे सपनों का दानव वहाँ आ चुका था। वो नीमो को निगलने ही वाला था कि तभी फ्लिप वहाँ पर आ जाता है और नीमो को बचा लेता है। नीमो फ्लिप को मोती भी दिखाती है, जिसे देख फ्लिप काफ़ी खुश हो जाता है। अभी दोनों भी उस समंदर से बाहर आ जाते हैं, लेकिन बुरे ख्वाबों का साया उनकी प्लेन को डैमेज कर देता है, जिससे ये दोनों भी क्रैश लैंडिंग कर देते हैं। ये लोग अब दूसरे लोगों के सपने में घुसकर उस छोटे बच्चे की ट्रक में बैठ जाते हैं। ये लोग अब एक के बाद एक डोर पार करके लाइट हाउस यानी आखिरी डोर तक पहुंचने ही वाले थे, पर नीमो को कुछ अजीब फील हो रहा था, क्योंकि असली वाली नीमो मौत की कगार पर थी। दूसरी तरफ फिलिप कार्ला की मदद से नीमो को ढूंढते हुए लाइट हाउस तक पहुंच चुका था। यहीं पर नीमो की बोट चट्टानों में फंसी हुई थी। सपनों की दुनिया में नीमो के हाथ से मोती गिर जाता है और तब तक बुरे ख्वाबों का साया वहां आ जाता है, पर फ्लिप उस मोती को उठाकर नीमो की तरफ फेंकता है, लेकिन तब तक वो साया फ्लिप को ही दबोच लेता है। तभी नीमो उस मोती का यूज करके फ्लिप को सपनों की दुनिया से जगाने की विश मांगती है और फ्लिप फिलिप के शरीर में मर्ज हो जाता है। जैसे ही फ्लिप और फिलिप मिल जाते हैं, तभी पुराना फिलिप जो कि एडवेंचरस और बहादुर था वो वापस आ जाता है। फिलिप समंदर के अंदर कूदकर नीमो को पानी से बाहर लाता है। दूसरी तरफ सपनों की दुनिया में बुरे ख्वाबों का दानव नीमो को निगलने आ जाता है, पर नीमो अब उससे नहीं डरती बल्कि उसका सामना करती है, इसलिए वो दानव गायब हो जाता है। नीमो अब लाइट हाउस के पास आ गई थी, पर वो अपने पिता से नहीं मिल पाती क्योंकि नीमो ने वो मोती की पावर ऑलरेडी यूज की थी। पर तभी नीमो का पिगी अपने मुंह से एक और मोती बाहर निकालता है और नीमो उसके पिता से मिलने की विश मांगती है। देखते ही देखते लाइट हाउस का नज़ारा बदल जाता है। वो डरावना लाइट हाउस पहले जैसा खूबसूरत दिखने लगा था और वहाँ पर अब पीटर भी था। नीमो अपने पिता से मिलकर काफ़ी खुश थी। वहीं असली दुनिया में कार्ला और मेडिकल टीम नीमो को होश में लाने की कोशिश कर रही थी। सपनों की दुनिया में पीटर नीमो को बताता है कि उसने सभी गमों को भुलाकर ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहिए और साथ ही वो नीमो को फिलिप का भी ख्याल रखने के लिए बोलता है। पीटर और नीमो अब अलविदा कहते हैं और रियल वर्ल्ड में नीमो को होश आ जाता है। नीमो अब अपने अंकल को देखती है जो फ्लिप और फिलिप दोनों थे। फिलिप और नीमो अब अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे थे। नीमो ने स्कूल में अपने फ्रेंड्स बना लिए थे। वही हम फिलिप को देखते हैं जो नीमो की टीचर आर्या की घड़ी चुराकर उसे इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा था। फिलिप और नीमो अब समंदर की सैर करने जाते थे और रात के समय सपनों की दुनिया में फिलिप फ्लिप बनकर नीमो के साथ रोमांचक सफर पर निकल पड़ता था। एंड इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो बेसिकली इस मूवी के जरिए हमें सीखने को मिलता है कि हमने सिर्फ सपनों में अपनी मनपसंद दुनिया और खुशी नहीं ढूंढनी चाहिए, बल्कि रियल वर्ल्ड में रहकर अपनी ज़िंदगी को सपनों जैसा खूबसूरत बनाना चाहिए। सो ये थी एक्सप्लेनेशन स्लम्बरलैंड मूवी की। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होंगी। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।